22 मार्ट से एक विक लिए इंडिया में कोई भी इंटरनेशनल फ्लाइट नहीं लैंड करेगी क्या तुझे कैसे पता हेलो एप से देख ये है हेलो एप जैसे ही आप हेलो एप डाउनलोड करते हूँ उस पर सर्च बार में हेलो ट्रेंड्स मिलेंगे जिसमें सभी ट्रेंडिंग न्यूज, वीडियो, आर्टिकल्स मिलेंगे उससे आप डे टूडे इंफोर्मिशन से अपडेट रह सकते हूँ ये तो बहुत अच्छा एप है, मैं अभी डाउनलोड करके खुद को अपडेट करती हूँ सुगंधा और उसकी सास कांता के बीच एक अजीब सी जंग रहती थी ये जंग थी किचिन में कौन ज्यादा अच्छा काम करेगा और घर के सदस्यों के दिल जीतेगा और उनकी इस जंग में हमेशा कुर्बान होते थे उनके दोनों पती, कैसे? आएए देखते हैं इस किचिन पॉलिटिक्स की कहानी में एक दिन किचिन में मा जी, आज मैं बना रही हूँ मेथी की सबजी इस खाने से घर वालों की पेट की सारी समस्या खत्म हो जाएगी और मैं बना रही हूँ तड़के वाली छाज जिसे पीते ही गैस की समस्या कभी नहीं होगी दोनों अपने अपने खाने को लेकर टेबल पर पहुँच जाती हैं तब इस सुगंधा के ससूर उसकी बनाई सबजी की तारिफ कर देते हैं अरे वाह मेथी की सबजी भी बनी है बड़ी ही स्वादिष्ट है वा बहु वाह अरे बहु लेकिन इसमें इतनी सारी मेथी बरबात करने की क्या जरूरत थी देखे माजी ये तो वो मेथी है जो आप रात में भीगो कर सुबह उसका पानी पीती है और जो मेथी फेक देती है उससे मैंने ये सबजी बनाई है अरे वाह बहु तुमने तो बड़ा ही समझदारी का काम किया बस अब क्या था कान्ता जिका तुम मानो ये सुनकर खून ही सुख गया वो फैसला कर लेती है कि किसी भी तरह वो अपने खाने की तारिफ लेकर ही रहेगी और सुगंधा को किचन में उसकी कमिया गिनाएगी कान्ता फ्रिज खोल कर दीख रही होती है और फिर सुगंधा से कहती है अरे बहु ये क्या? पूरा फ्रिज गंदा पड़ा है तभी वहाँ सुगंदा का पती आ जाता है वो सुगंदा को डांट कर कहता है सुगंदा, तुम्हें कितनी बार कह रखा है कि वाइरस फैल रहा है, साफ सफाई का पूरा खयाल रखना है लेकिन तुम किचन में इतनी गंदगी रखोगी तो कैसे चलेगा? सुगंदा सास की तरफ देखती है, जहां वो मुस्कुरा रही होती है सुगंदा समझ जाती है कि सास ने उससे बदला लेने के लिए ये सब क्या है दोनों रात के खाने की तैयारी में लग जाती है दोनों ना एक दुसरे की तरफ देखती है और ना ही एक दुसरे से बाते करती है रात को खाने की टेबल पर एक एक कर दोनों कई तरह के अलग अलग व्यंजन टेबल पर लगा देती है और अपने अपने पती के पास जाकर खड़ी हो जाती है अरे खाईए जी खाईए मैंने बड़ी मेहनत से बनाया है प्लेट में वो खाना डालती है सुगंदा भी दोनों की प्लेट में खाना डालती हुए कहती है बड़ी है मेहनत लगी है इस खाने को बनाने में हाँ दोनों को ना चाहती हुए भी सारा खाना खाना पड़ता है कहीं दहीं तो कहीं मलाई तो कहीं मसाला और इन सब के बाद दोनों बड़ी ही मुश्किल से अपने कमरे में सोने जाते हैं लेकिन अगली सुबह सुगंधा का पती चिला रहा होता है तो वहीं कांता के कमरे से भी कुछ ऐसी ही आवाज आने लगती है ए बगवान इस सास बहु के लड़ाई हमारी जान लेकर रहेगी जाओ कोई डॉक्टर को बला कर लाओ डॉक्टर आते हैं दोनों को देखकर कांता और सुगंधा से कहती है देखें आप दोनों इने खाने में हलका ही दीजिएगा गो सके तो रात का खाना जल्दी खाया करे और वॉक किया करे इतना कैखकर डॉक्टर वहां से चले जाते हैं जिसके बाद एक बार फिर से दोनों बहुएं कीच्ण में जाती हैं और खाना बनाने में लग जाती हैं। रात में खाने के चेबल पर दोनों एक बार फिर से खाना लगाने लगती है। पापा जी, मैंने ये पतली मुंके दाल की खिचडी के साथ ये पापड और पुदिने की चटनी भी बनाई है। अरे बहु, अभी अभी बेचारे पेट की बिमारी से गुजरे हैं। इतना भारी खाना तो डॉक्टर ने भी मना किया है न। देखिए, मैंने आप दोनों के लिए सूप बनाया है। और दोनों उन लोगों की प्लेट में खाना डालने लगती हैं। तबी दोनों एक साथ बोल पड़ते हैं। बस करो, हमें माफ करो, हमें नहीं खाना इस घर में। ना खिचड़ी और ना ही सूप, हम इनसान हैं, एक वक्त में एक ही खाना खा सकते हैं। इतना कहकर वो दुनों आसे चले जाते हैं। कहानी का अंत, आप लोग उम्मीद कर रहे होंगे कि अंत में सब ठीक हो जाएगा। नहीं जनाब, अगर सास बहु के बीच सब ठीक हो जाए, तो आप ये इस रिस देखे ही क्यों। तो मज़ा लीजिए इस चैनल में सास बहु से जुड़ी कहानियों का, क्योंकि ये ऐसा रिष्टा है, जिसके मिठास उसकी खटास में हमेशा ज्यादा ही रहती है।